बाद वहाँ से लेकर ये चौक यहाँ तक बढ़ जाएगा और बाकी छत का लास्ट स्टेप बच रखा है और इसको पुराने ज़माने में बोलते हैं मंगरी। कि आजकल चौलाई वगैरह काटना होता है, उसकी मड़ाई वगैरह, फिर उसके बाद आलू वगैरह निकालना होता है और शाम के चार बजते ही गांव से धूप निकल गई है। तो चलिए भाई फाइनली पूरा क्लीन कर दिया है। बाकी चाची जी और कल ये खेत का घास भी काट देंगे। चैनल बनाया था लक्की का, गढ़वाली कलाकार कह के, तो उसको भी ज़रूर फॉलो करें। क्यों? तो हेलो जी, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात। हो गई एक खूबसूरत दिन की शुरुआत एक नए ब्लॉग के साथ। तो सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्ते, स्वागत है आपका देवभूमि उत्तराखंड के इन खूबसूरत वादियों से। सुबह के करीबन दस बज रहे हैं और अभी जस्ट अभी खेत से आए हैं, तो नाश्ता वगैरह करके तो आज से घर का काम भी शुरू हो गया है। नहीं धोया है क्योंकि काम शुरू हो गया है। तो ये पठाल वगैरह लगभग इतने यहाँ सरान कर दिए हैं। ये वाले कल तो बड़े बड़े जो पत्थर हैं वो तो नेपाली लेकर आए हैं, बाकी ये वाले अभी उदय भाई सार रहे हैं। ये इसको देख आकर क्या है मुंह में, क्या है वो, है क्या है, क्या है? मक्खन, मक्खन, अच्छा मक्खन खा रहा तू। ये बीच में ये दीवार डाली थी पहले, इसको भी तोड़ना है। ये मतलब चौक का ये वाला हिस्सा पूरा नीचे नीचे जाएगा। अब बात वहाँ से लेकर ये चौक यहाँ तक बढ़ जाएगा और ये जो गिट्टी वगैरह है ये इसी के लिए तोड़ रखे हैं। साइड से जो दीवार जाएगी चौक का तो उसके काम आ जाएगी। यहीं पे मंदिर का काम चल रहा था जो चार पाँच दिनों से आज लगभग कंप्लीट हो जाएगा। तो चाचा जी और लगे हैं, ताऊ जी और। बाकी छत का लास्ट स्टेप बच रखा है और इसको पुराने ज़माने में बोलते हैं मंगरी। मंगरी तो जो ऊपर से जा रहा है उसको बोलते हैं मंगरी। ये कंप्लीट हो जाएगा तो यहाँ पे शाम को आज पूजा होगी ना, तो मिस्त्री द्वारा यहाँ पे पूजा की जाएगी। जैसे परसों आगे वाले छत में किया था तो यहाँ पर भी हो जाएगा। मिस्त्री परसों से इस वाले काम पर भी लग जाएंगे और जब ये कंप्लीट हो जाएगा फिर यहाँ पूजा होनी है पूरे गांव वालों के द्वारा। ये और यहाँ पूरा सीमेंट वगैरह चले जाएगा नीचे, फर्श वगैरह, फिर ये मंदिर कंप्लीट हो जाएगा। तो कल शाम को यहाँ सफाई वगैरह करके यहीं लग जाएंगे इस काम पे। अभी देख लो इतने सारे पठाल यहाँ आगे। चलिए भाई तंदी नहा के आ गया अभी जस्ट, और अब मेरी बारी है नहाने की, ठीक है। अब मैं जाऊँगा नहाने, ठीक है? नहीं, नहीं मैं नहीं जाना है। चल तू यहाँ पे धूप पे रह, हाँ मैं नहीं नहीं करता तब तक, हाँ।
नहा धो करके रेडी हो गए हैं और अब जाते हैं सीधे मंदिर की ओर, थोड़ा दर्शन वगैरह करके आते हैं। फिर उसके बाद आज बहुत सारा काम है, अपने जो कुल देवता का मंदिर है वहाँ सफाई वगैरह भी करना है। तो सारे लोग यानी सात परिवारों का वो मंदिर है, तो सभी लोग अभी सफाई करने भी जाएंगे। अभी जाने के शाम के टाइम, शाम को, तब वहाँ भी दिखाएंगे आप। बाकी दोस्तों परसों ये बोर्ड बनाए थे गांव में लगभग पाँच से छः, बिसेर भाई और मैंने, और आज एक और बनाना है उधर आंगनबाड़ी केंद्र में, तो तब जाके पूरा कंप्लीट हो जाएगा ये बोर्ड का काम भी। तो फिलहाल यहाँ पे है बगडवाल देवता का मंदिर। जय हो बगडवाल देवता। क्या भी दर्शन वगैरह भी कर लिया है। बाकी कुछ टाइम बाद भगवान जी अपने पुराने निवास स्थान पे जाने वाले हैं, क्योंकि ये मंदिर का काम कंप्लीट होने वाला है। अब लास्ट जो गेट का काम बचा था वो भी आज कंप्लीट हो गया। बस जो मार्केट से एक बाहर का गेट लाना है, बाकी जो अंदर का काम है वो भी कंप्लीट हो गया है। केवल जो भगवान जी का सिंहासन गद्दी वगैरह होता है वो मार्केट से बनकर आएगा। तो पंद्रह से बीस अक्टूबर के बीच में भगवान जी अपने पुराने निवास स्थान पर जाने वाले हैं। कल पे भाभी जी आजकल एक छोटी सी बल्ली ला रखी ना, ये रोज यहाँ पे आ जाती है, देख लो। आ जा, आ, आ ले, आ, आ, ये देख लो, ये रोज भाग के यहाँ आ जाती है, यहाँ देख लो। आ, आ, छोटी बल्ली इधर नहीं है, पकड़ <laughs> पकड़,
ये देख बल्ली बोल घास खिला इसको, आएगा वो।
खिला उसको, चल घास। श्राद्ध पक्ष है तो कल परसों में श्राद्ध पक्ष लास्ट हो जाएगा। फिर तीन तारीख से शादियों का सीजन भी स्टार्ट हो जाता है। और साथ साथ में पहाड़ों में आजकल अब लगातार काम बढ़ता जाता है, क्योंकि आजकल चौलाई वगैरह काटना होता है, उसकी मड़ाई वगैरह, फिर उसके बाद आलू वगैरह निकालना होता है और साथ में बहुत खेतों में घास वगैरह काटना होता है। तो मतलब धीरे धीरे अब काम बहुत ज़्यादा बढ़ने वाला है और काम के साथ साथ शादी विवाह भी साथ साथ ही में। पहाड़ों में अक्टूबर और नवंबर का महीना होता है जिसमें बहुत ज़्यादा शादियां भी होती है और खेतों में बहुत ज़्यादा काम भी होता है। ये दो महीने मतलब पहाड़ों में लोग बिल्कुल भी खाली नहीं रहते हैं। शाम के चार बजते ही गांव से धूप निकल गई है पहाड़ों की ओर, क्योंकि आजकल बहुत जल्दी धूप निकल जा रही है पहाड़ों की ओर। अभी हमारी तैयारी हो गई है यहाँ से, जो अपने कुल देवता का मंदिर है वो गांव के मंदिर के पास में ही है, तो ठीक खेतों के बीच में है। तो वहाँ बहुत ज़्यादा झाड़ियाँ वगैरह हो रखी है, तो वहाँ सफाई वगैरह करके आ जाते हैं आज सभी लोग, क्योंकि नवरात्रा के टाइम वहाँ पाठ पूजा होनी है। तो सबसे पहले वो सफाई वगैरह बहुत ज़रूरी है, तो फटाफट कर लेते हैं। और आज दिन से ना जो काम नीचे का था वो पत्थर वगैरह सारना और यहाँ ये पठाल वगैरह लाने का वो भी कंप्लीट होने वाला है। चलिए भाई पहुँच गए हैं जहाँ हमको आज सफाई वगैरह करनी है। और पूरे झील से ना मंदिर दिखाई भी नहीं दे रहा है, यहाँ देख लो। तो इधर पूरा ये घास साफ करना है, फिर अंदर की सफाई कल होगी, क्योंकि आज पूरा ये साफ करना है।
ये तो घास है।
सफाई कर लेते हैं, तो अभी क्लीन कर देते हैं, फिर मिलता है आपसे। यहाँ पीछे करना था सफाई वगैरह, वहाँ भी कर दिया अभी। बाकी मंदिर के आगे वो पूरा साफ करना है, तो वो भी हो जाएगा अभी। हमें पता नहीं था कि इतना क्लीन करना है। अब जाके पूरे घास को जड़ से उपाड़ रहे हैं। भाई अब जाके कंप्लीट हुआ है काम, अब चलते हैं वापसी घर की ओर। देखिए दोस्तों, आ, परसों एक इंस्टाग्राम पे एक चैनल बनाया था लक्की का, गढ़वाली कलाकार कह के, तो उसको भी ज़रूर फॉलो करें। क्यों लक्की? तो उस पर एक दो वीडियो डाल दिया है, बाकी पता चल क्या करना उस पर।
लाइक सब्सक्राइब कमेंट करें।
हाँ, तो इसके जो फेस क्या बोलते हैं इंस्टाग्राम चैनल है, उसको शेयर और फॉलो ज़रूर करें।
शेयर करें।
गोलू के पापा को लगातार आजकल स्कूटी सिखा रहे ना, तो पैदल पैदल चलते पूरा पसीना पसीना हो गया। अभी अब्बू को लगा रखा मैंने उधर तक। आंदो आंदो। देखिए दोस्तों, अंधेरा भी होने वाला है और जस्ट अभी ट्रेनिंग भी समाप्त होगी आज की। रोज़ एक टाइम भैया जी को स्कूटी सिखाना आना पड़ता है और अभी भैया जी और ऊपर दुकान पर रुक गए हैं, तो मैं स्कूटी लेकर घर जा रहा हूँ। वो आ जाएंगे पैदल पैदल, क्योंकि गांव में ही आना है। तो फ़िलहाल चलते हैं और इस ब्लॉग को भी कर देते हैं एंड, क्योंकि अंधेरा होने वाला है। तो अगर आपको आज का ब्लॉग पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। फिर मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए tata bye and see you.